सप्तमेश की विभिन्न भावों में स्थिति और इसका क्या प्रभाव पड़ता है, सातवें भाव में विभिन्न ग्रहों के होने के प्रभाव को विस्तार से बताएंगे। पहले हम सप्तमेश के पहले भाव में होने के प्रभाव को समझेंगे। जातक का विवाह किसी ऐसे व्यक्ति से हो सकता है जिसे वह बचपन से जानता हो या जिसका पालन पोषण उसी घर में हुआ हो। अगर पहले भाव ग्रसित नहीं हो तब बजाय पति पत्नी वह मित्रों के भांति रहते हैं। जातक की पत्नी या पति एक स्थिर और परिपक्व व्यक्ति होगा। व्यक्ति अपने साथी के प्रति अत्यधिक महत्व देगा क्योंकि वह उसकी समझ के साथ उसकी मदद करेगा। वह बुद्धिमान होगा और नफा नुकसान का आकलन करने में सक्षम होगा। ये संयोजन जातक को बहुत बुद्धिमान बनाता है क्योंकि सप्तमेश हमारे चार्ट में दूसरों को दर्शाता है, इसलिए व्यक्ति का जीवन में अन्य सभी के साथ अच्छा संबंध होगा। उसके अपने भागीदारों, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अच्छे संबंध होंगे। वह हमेशा अपने रिश्तेदारों और रिश्तेदारों का सम्मान और स्वागत करेगा। वह दूसरों द्वारा पसंद किया जाएगा, इसलिए लोग उसे संबंध बनाए रखने के लिए एक अच्छा व्यक्ति मानेंगे, जब तक कि पहले घर या पहले स्वामी या सातवें स्वामी में कोई बड़ी समस्या न हो। सप्तमेश की ग्रसित पीड़ा के कारण निरंतर यात्रा करनी पड़ सकती है। विषम परिणामों के अंतर्गत भी व्यक्ति को यात्रा करनी पड़ती है। उसके पास लंबी दूरी की यात्रा होगी, विदेश यात्रा बहुत अधिक होगी जो उसके निजी जीवन के प्रति व्यस्त होगी। यदि सप्तमेश और शुक्र पीड़ित हो तो जातक कामुक हो सकता है और विपरीत लिंग के साथ गुप्त संबंध की तलाश कर सकता है। चरित्र संदिग्ध होगा और यदि राहु का कोई संबंध है तो वह भी उजागर हो जाएगा। Please subscribe this channel for more update. Press the bell icon.